Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो के अंदर एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि जैसे कि आपको पता है कि SRCC-GBO का फॉर्म आ चुका है। सो आज की वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं कि कैसे आपको SRCC-GBO का फॉर्म भरना है। हम एक एक करके सारे के सारे स्टेप्स समझेंगे, क्या क्या चीजें आपको चाहिए, इन सब चीजों के बारे में हम ध्यान रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स इससे पहले हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको free CAT MBA mocks and videos मिलते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी बज। अगर फ्रेंड्स हम बात करें SRCC-GBO की, तो SRCC-GBO basically Shri Ram college of commerce का ये जो प्रोग्राम है ग्लोबल बिजनेस ऑपरेशंस, बहुत ही फेमस प्रोग्राम है। ये college 2 year full time post graduate diploma ये बच्चों को करवाता है। इनके नॉर्थ कैंपस के अंदर जो इनका SRCC कॉलेज का जो कॉलेज है वहां पे ये कोर्स होता है और इसके अंदर टोटल 90 सीट्स हैं सारी की सारी अगर हम इसमें काउंट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इससे पहले हम आगे चले, एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये भी अपडेट है कि हमने SRCC एग्जाम का crash course लॉन्च कर दिया है। इसके अंदर आपको 100 आवर्स ऑफ वीडियोस मिलती है, इंटरेक्टिव ई बुक्स मिलती है, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं, mock test, detailed analysis solutions मिलते हैं। तो इसकी अगर हम डिटेल देखें तो 16 दिसंबर से शुरू हो रहा है, 24 फरवरी तक ये होने वाला है। वीडियो कोर्स है जिसको आप किसी विंडोज लैपटॉप, एंड्रॉइड फोन या आईफोन के अंदर चला सकते हो, एक ही डिवाइस में आप चला सकते हो। 100 आवर्स ऑफ वीडियोस मिलती है इसके अंदर, क्वांट, LRDI, Verbal की बेसिक से एडवांस लेवल तक की। 3 इंटरेक्टिव ई बुक्स मिलती हैं, 10 फुल लेंथ SRCC-GBO के मॉक्स आपको मिलते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं, स्पेसिफिकली डिजाइन कोर्स है for SRCC-GBO aspirants and day by day study planner भी मिलता है। इसकी जो फीस है वो thirty eight hundred and fifty rupees है, जिसके अंदर आपको वीडियोस, ई बुक्स और SRCC-GBO के मॉक्स मिलते हैं। अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हो तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप सिर्फ test series में एनरोल करना चाहते हो तो आप test series में भी कर सकते हो। आपको इसमें 10 full length mocks, detailed analysis, actual pattern पे, न्यू एग्जामिनेशन पैटर्न पे, topic wise test, easy, moderate and advance level तक के टेस्ट जनरेटर फीचर ये सब मिलता है। इसका प्राइस 875 रुपीज है। इसको भी आप हमारी वेबसाइट से जाके परचेज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं, तो इलेवेंथ दिसंबर से ये फॉर्म स्टार्ट होना था। एक्चुअली ये स्टार्ट हुआ है ट्वेल्थ दिसंबर से ही और क्लोजिंग डेट जो है वो है इसकी fifteenth January 2024। ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट आपको एक महीने से भी ज्यादा की विंडो दी गई है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। इसके अलावा अगर हम इस कॉलेज के बारे में फर्दर बात करें तो कोर्स फी जो है eight thousand, eighty thousand rupees per semester है, यानी कि 4 सेमेस्टर्स की three lakh twenty thousand rupees है। एग्जाम के बारे में अगर बात करें तो एग्जाम में 4 सेक्शंस आते हैं, Verbal, उसके बाद quants, logical ability and data interpretation.
इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो मिनिमम बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए आपके पास, जिसमें मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। जो बच्चे S C S T O B C C W N P W D background से आते हैं कैटेगरी से आते हैं, उनको फाइव परसेंट की रिलैक्सेशन है। एंड जो बच्चे फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर के अंदर है, वो भी एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, लेकिन जो उनका एडमिशन होता है वो प्रोविजनल होता है। वो कंफर्म तभी होता है जब आपके फाइनल ईयर का रिजल्ट आ जाता है। इससे पहले फ्रेंड्स हम फॉर्म भरना स्टार्ट करें, देखिए आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें अपलोड करनी पड़ेंगी। ये फॉर्म थोड़ा सा डिफरेंट है तो पहले ये सारी चीज़ें आप अपने पास अरेंज कर लीजिए फॉर्म भरने से पहले। स्कैंड फोटो जो आपकी है लेटेस्ट फोटो 50 से 80 केबी के बीच में ही होनी चाहिए, इससे कम है या इससे ज़्यादा है एक्सेप्ट नहीं करेगा। जेपीजी फॉर्मेट के अंदर प्रेफरेबली ये होनी चाहिए या जेपीईजी, ठीक है, जेपीईजी फॉर्मेट में। स्कैन सिग्नेचर उसी तरह 50 टू 80 केबी के बीच में ही होना चाहिए, सेम जेपीजी फॉर्मेट के अंदर या जेपीईजी फॉर्मेट के अंदर। उसके बाद स्कैन टेंथ मार्क, टेंथ की मार्कशीट चाहिए लेस देन वन एमबी, ये जेपीजी में भी चलेगी और पीडीएफ में भी चलेगी। उसी तरह ट्वेल्थ की भी, उसी तरह ग्रेजुएशन की भी अगर आपकी हो गई है, कैटेगरी सर्टिफिकेट भी अगर ये मांग सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपने कोई और भी कुछ किया हुआ है जो आप अपलोड करना चाहते हो, सब की आपको स्कैंड कॉपीज पहले ही फॉर्म में अपलोड करनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स फॉर्म कैसे भरना है, तो लिंक पे आपको विजिट करना है। लिंक आपको SRCC-GBO की वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, हमने भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आप जब इस लिंक के ऊपर आएंगे तो आपको रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना है, लेकिन इससे पहले आप रजिस्टर के ऊपर क्लिक करो। प्लीज ये सारी की सारी इंस्ट्रक्शंस बहुत इंपॉर्टेंटली पढ़ लीजिएगा। नोटिफिकेशन भी, एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है, डेट एक्सटेंशन का भी, नोटिस फॉर ऑब्जेक्शन मैनेजमेंट, सारी चीजें जो कुछ हैं आप फॉर्म भरने से पहले इन सारी की सारी डिटेल्स को पढ़ लीजिएगा। तो जब आप इस पर क्लिक करोगे टू रजिस्टर के अंदर, तो आपके सामने एक ऐसा पॉपअप आएगा। तो पॉपअप में ये कह रहा है कि जो आपका ब्राउजर है वो इंटरनेट एक्सप्लोरर हो या मोजिला फायरफॉक्स का पर्टिकुलर वर्जन हो, गूगल क्रोम का पर्टिकुलर वर्जन हो, तो मेक श्योर अगर आपका गूगल क्रोम का लेटेस्ट वर्जन है तो उसे चल जाएगा। आपको क्लोज के ऊपर क्लिक करना है। जब आप क्लोज के ऊपर क्लिक करोगे तो सबसे पहले आपकी बेसिक डिटेल्स मांगेगा। नेम ऑफ द एप्लीकेंट में प्लीज फुल नाम डालना। फर्स्ट नेम डाल के बच्चे भूल जाते हैं, उनको लगता है अरे लास्ट नेम बाद में डालना होता है, नहीं, एक ही कॉलम के अंदर डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालोगे, एज ऑटोमेटिकली आ जाएगी। अपना आप जेंडर चूज करोगे, मोबाइल नंबर चूज करोगे, कंफर्म करोगे मोबाइल नंबर को, ईमेल आईडी डालोगे और कंफर्म करोगे उस ईमेल आईडी को। जब आप ये सारी चीज़ें डाल दोगे तो आपको ओटीपी भेजा जाएगा आपके फ़ोन के ऊपर भी और आपकी ईमेल के ऊपर भी। दोनों ये डिफरेंट ओटीपीज होंगे, आपको इन ओटीपीज को वैलिडेट करना होगा और उसके बाद आप यहाँ पे कैप्चा डालोगे, आगे प्रोसीड करोगे। फिर से आपको एक पॉपअप आएगा। फॉर एग्जांपल मैंने एक ये डमी फॉर्म भरा था, तो आप देख सकते हो ये डमी फॉर्म के अंदर लिखा आ रहा है registered successfully, registration number so and so, please note it is for future references, और ईमेल और एसएमएस भी आपको भेजा जाएगा।
अब आपको ईमेल कुछ इस तरीके से आएगी, आप देख सकते हैं कि ईमेल में ये लिखा हुआ है your login details are as under. यहाँ पे प्लीज इसको सेव करके रखिएगा, इसको कहीं लिख भी लीजिएगा क्योंकि इन फ्यूचर आपको लॉगिन करने में ये काफ़ी ज़्यादा काम आएगा और जब आपको एडमिट कार्ड भी डाउनलोड करने होंगे ये काफ़ी काम आएगा। तो प्लीज़ इसको सेव करके रख लीजिएगा इस ईमेल को। तो फ्रेंड्स अब आपकी यहाँ पे फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी। अगर फॉर्म फिलिंग के अंदर अगर हम देखें तो सबसे पहले तो आपको आपकी नेशनैलिटी डालनी है, उसके बाद आप कैटेगरी चूज करोगे। कैटेगरी में खासकर ओबीसी कैटेगरी वाले बच्चे ये ध्यान रखें कि central list of OBC Delhi के अंदर आप आने चाहिए तो ही आप ओबीसी कैटेगरी का बेनिफिट ले सकते हो। उसके बाद आपको रिलीजन डालना है, आपका ब्लड ग्रुप डालना है, आपको अपना मैरिटल स्टेटस डालना है। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ऑटोमेटिकली यहाँ पे लिखी हुई आएंगी, आपको यहाँ पे कुछ नहीं डालना। आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस डालना है, आप कोई भी एड्रेस डाल दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपके घर पे कुछ भी कोरियर से नहीं भेजा जाएगा। तो जहां पे आप रह रहे हो चाहे आप वो डाल दो, और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो येस कर दो, और अगर परमानेंट एड्रेस डिफरेंट है, मान लीजिए आप हॉस्टल में रहते हैं, पीजी में रहते हैं, कहीं पे जॉब कर रहे हैं, तो परमानेंट एड्रेस भी आप डाल दो, लेकिन कोई भी इस पर आपको घबराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद अगर हम फर्दर देखें तो आपकी पेरेंट की डिटेल्स मांगेगा, तो प्लीज फादर्स नेम पूरा डालना, सिर्फ फर्स्ट नेम मत डाल देना। उसके बाद फादर्स ऑक्यूपेशन मैंडेटरी नहीं है, मोबाइल नंबर भी मैंडेटरी नहीं है, मदर्स नेम पूरा डाल दो, लेकिन occupation and mobile number mandatory नहीं है। ग्रॉस इनकम, पूरी फैमिली इनकम आपको डालनी है, यहाँ पे आपको चूज करना है। एंड टेस्ट सिटी चॉइस के अंदर फर्स्ट सिटी आप जहाँ पे टेस्ट देना चाहते हो, and preference two and preference three में आप वो सिटीज चूज करोगे जहां पे आप इजीली पहुंच सकते हो, इन केस प्रेफरेंस वन आपको नहीं मिलता। उसके बाद जब आप सेव एंड नेक्स्ट करोगे, अब आपसे आपकी एजुकेशनल डिटेल्स मांगेंगे। एजुकेशनल डिटेल्स वो ही डालना जिसकी आप प्रूफ दे सको, जो आप अपलोड कर सको, जो आप नहीं दे सकते हो वो मत डालना। टेंथ की डिटेल्स मांगेगा तो बोर्ड यूनिवर्सिटी डालना, फॉर एग्जांपल सीबीएसई है, नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन के अंदर स्कूल का नेम डाल दो, अगर कोई बच्चा ओपन से है तो वो डाल दो। उसके बाद सब्जेक्ट्स आप अपने डाल देना, बिना किसी कॉमा और हाइफन के डाल देना, आराम से ले लेगा। उसके बाद सीजीपीए है तो सीजीपीए, परसेंटेज है तो percentage, and year of passing आपको डालनी होगी। सिमिलरली ट्वेल्थ के अंदर भी बोर्ड डालना है, यहाँ पे नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन में आप स्कूल का नेम डाल सकते हो, सिलेक्ट कोर्स के अंदर आप सारे सब्जेक्ट्स डाल सकते हो, परसेंटेज यहाँ पे डाल देना एंड ईयर ऑफ पासिंग। उसी तरह ग्रेजुएशन की भी आपको डिटेल्स डालनी है। अगर आप ग्रेजुएशन की डिटेल्स देखो तो आपसे ये परसुइंग, अगर आप फाइनल ईयर के अंदर हो तो परसुइंग, और अगर खत्म हो गई है तो पास्ट, पास्ट अगर आप करते हो तो आपको फिर ये अपलोड भी अपनी मार्कशीट करनी पड़ेगी। तो उसके बाद आपसे वर्क एक्सपीरियंस मांगेंगे। वर्क एक्सपीरियंस के लिए इन्होंने कुछ भी अपलोड नहीं मांगा है, तो अगर वर्क एक्सपीरियंस है तो आप डिटेल्स डाल दो, कंपनी का नेम क्या है, डेजिग्नेशन क्या है, ग्रॉस इनकम क्या है, ड्यूरेशन क्या है। अगर वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो ये ऑटोमेटिकली आपसे नहीं पूछेगा। फिर अब आपको save and exit, save and next करना है। सेव एंड नेक्स्ट अगर आप करोगे तो ये बहुत ही क्रूशियल पेज है। अब यहाँ पे आपको सब कुछ अपलोड करना है। अगर आप देखो तो अपलोड दी स्कैंड कॉपी, पहले आप फोटो अपनी अपलोड करोगे, फिर सिग्नेचर अपलोड करोगे, मेक श्योर 50 से 80 केबी के बीच में ही होना चाहिए, अदरवाइज नहीं लेगा। जेपीजी फॉर्मेट में ही होनी चाहिए, तो पहले ही उसको अपने पास रखना। टेंथ क्लास के सर्टिफिकेट को मांगेंगे जेपीजी फॉर्मेट में, पीडीएफ में। ट्वेल्थ क्लास के सर्टिफिकेट को मांगेंगे, अपलोड ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट मांगेंगे, और अगर आपने एक और ग्रेजुएशन या कोई और कोर्स आपने डाला है तो वो भी आपको अपलोड करना पड़ेगा, तो मेक श्योर वही डालो जिसको आप अपलोड कर सकते हो। एंड थोड़ा सा हो सकता है आपको यहाँ पे टाइम लगे, आपको चीज़ें जो भी आपकी पीडीएफ्स है वो आपको रीसाइज करनी पड़े, तो प्लीज़ टाइम लेके करना, लास्ट मोमेंट पे फॉर्म मत भरना, क्योंकि अगर ये सारी चीज़ें रीसाइज नहीं हो पाई या सर्वर का कोई इशू आ गया तो दिक्कत हो जाती है। तो प्लीज़ इसको पहले ही ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपने पास अरेंज कर लेना। उसके बाद आपसे पूछेंगे कि भाई आपको इस कॉलेज के बारे में कैसे पता लगा, तो आप यहाँ पे चूज कर लोगे। उसके बाद आप देख सकते हो कैंडिडेट नेम यहाँ पे लिखा आएगा, फीस लिखी आएगी आपकी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की है, डिक्लेरेशन आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे कैप्चा डालनी है। इसके बाद फ्रेंड्स फाइनल स्टेप सिर्फ फी पेमेंट का है, तो प्लीज इसके लिए वेट मत कीजिएगा। आप देख सकते हो लिखा आ रहा है कि यहाँ पे आपका नेम और आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग ये फीस लिखी हुई होगी, आपका फोन नंबर यहाँ पे लिखा होगा, और प्लीज फी पेमेंट करके इसको खत्म कीजिएगा। लास्ट मोमेंट लास्ट डे का वेट मत कीजिएगा कि फी बाद में पे करूंगा, नहीं, प्लीज किसी भी कार्ड यूपीआई नेट बैंकिंग से इसको पे कर दीजिएगा और आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने बताया कि यार SRCC-GBO का फॉर्म आपको कैसे भरना है। प्लीज इन सारी मिस्टेक्स का ध्यान रखना जो हमने आज की वीडियो के अंदर डिस्कस करी है। सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स अपने पास पहले ही स्कैन करके रखना ताकि आप उस समय फटाफट अपलोड कर सको, और किसी भी तरीके की कोई गलती ना हो तो प्लीज प्रूफ रीड अपना फॉर्म थॉरली कर लेना, बिकॉज एक बार फॉर्म आपने सबमिट कर दिया तो उसके बाद आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल कर सकते हो। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना, और अगर आपको हमारे crash course के अंदर या SRCC test series के अंदर एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। So thanks a lot, all the best, God bless you.